हेलो दोस्तों, STUDY GK ONLINE में आपका स्वागत है। सुषमा स्वराज की जानकारी देते हैं सर, देखते हैं सुषमा स्वराज की पूरा इतिहास। आपने तस्वीर तो देखी है सुषमा स्वराज की, जी हाँ। लिखा है सुषमा स्वराज जी का जन्म 14 फरवरी उन्नीस सौ बावन को हरियाणा के अम्बाला में हुआ था। वो सड़सठ साल के लगभग जी हैं। उनका देहांत जो है छः अगस्त उन्नीस सौ नहीं छः अगस्त दो हज़ार उन्नीस को हो गया था। सुषमा स्वराज स्वतंत्र भारत की पहली महिला विदेश मंत्री रह चुकी हैं। जी दोस्तों, उनके पिताजी का नाम हरदेव सिंह शर्मा है और उनकी माताजी का नाम लक्ष्मी देवी था। उनका एक भाई एक बहन थी। उनका भाई का नाम गुलशन शर्मा और उनकी बहन का नाम वंदना शर्मा था। गुलशन शर्मा एक आयुर्वेदिक डॉक्टर हैं। वंदना शर्मा एक कॉलेज के प्रोफेसर हरियाणा राज्य में थे। सुषमा स्वराज जी ने शादी स्वराज कौशल के साथ की। वह वकील थे और गवर्नर भी रह चुके। आज भी सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ अधिवक्ता भी हैं। ये हैं उनकी बेटी वंदना। और दिया है सुषमा स्वराज जी की एक बेटी बांसुरी कौशल है। बांसुरी कौशल एक वकील हैं दिल्ली हाईकोर्ट से। ये उनके पति। उनके राजनीतिक गुरु का नाम लाल कृष्ण आडवाणी थे। सबसे युवा कैबिनेट मंत्री उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में हरियाणा से चुनी गई थी सुषमा स्वराज जी। दिल्ली की पहली मुख्यमंत्री उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में चुनी गई थी। सिर्फ बावन दिन का ही उनका कार्यकाल था। दिल्ली की पहली मुख्यमंत्री थी कौन? सुषमा स्वराज। उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में सूचना एवं प्रसारण मंत्री चुनी गई थी। जब उन्नीस सौ छियानवे में वाजपेयी की सरकार में तेरह दिन की बनी थी दोस्तों, कितने दिन की? तेरह दिन की बनी गई थी। तो उनके कार्यकाल में सूचना एवं प्रसारण मंत्री चुनी गई थी। भारत की पहली पूर्णकालिक महिला विदेश मंत्री रह चुकी हैं दोस्तों, पूर्णकालिक। इसके पहले इसके पहले कोई भी नहीं रह चुका है इस पद पर, सिर्फ पूर्णकालिक। यही सात बार सांसद एवं तीन बार विधायिका भी रह चुकी हैं। भारत के सर्वोच्च सांसद का पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला प्रथम महिला थी। उन्हें यह पुरस्कार 2008 व 2010 में शामिल किया गया था, यानी मिला था।
पंद्रहवीं लोकसभा में 2014 व 2015 के बीच में विपक्ष की पहली नेता रही लोकसभा में। लता मंगेशकर के बारे में जानते हैं दोस्तों। लता मंगेशकर के बारे में। लता मंगेशकर का जन्म 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को इंदौर के मध्य प्रदेश में हुआ था। लता मंगेशकर के पिताजी का नाम दीनदयाल दीनानाथ मंगेशकर था। दीनानाथ जी का जन्म 29 दिसंबर 1900 को हुआ था। 29 दिसंबर 1900 को। 29 दिसंबर 1900 को। 1900 को हुआ था। उनकी मृत्यु 24 अप्रैल 1942 को हुई था। वह प्रसिद्ध मराठी अभिनेता व कलाकार भी थे। इन्हीं का भारतीय टिकट, इन्हीं का भारतीय टिकट 29 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को जारी किया गया था। दोस्तों, उनकी माता का नाम सेवंती मंगेशकर था। उनके उनके भाई का नाम हृदयनाथ मंगेशकर था। और उनको कुछ अवार्ड मिले हैं। लता मंगेशकर के अवार्ड कुछ महत्वपूर्ण इस प्रकार हैं, देखते हैं। लता मंगेशकर एकमात्र ऐसी जीवित व्यक्ति हैं जिनके नाम से पुरस्कार दिए जाते हैं। लता मंगेशकर ने आनंद घन बैरल तले फ़िल्मों का निर्माण किया भी और संगीत भी है। वे हमेशा नंगे पाँव गाना गाती थी दोस्तों। देखते हैं लता मंगेशकर जी के अवार्ड। फ़िल्म फेयर अवार्ड उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ उनहत्तर एंड उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ चौरानवे को भी मिला। राष्ट्रीय पुरस्कार उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ नब्बे। महाराष्ट्र सरकार का पुरस्कार उन्नीस सौ छाछठ, उन्नीस सौ सड़सठ। पद्म भूषण पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर में मिला। और देखते हैं कि उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में भारत में सबसे अधिक गीत गाने का गिनीज रिकॉर्ड भी मिला उन्हें। उन्नीस सौ नवासी में दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला। फ़िल्म फेयर का लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार भी मिला। और उन्नीस सौ छियानवे में screen life time achievement award मिला। उन्नीस सौ सत्तानवे में राजीव गांधी पुरस्कार मिला। उन्नीस सौ निन्यानवे एन टी आर पुरस्कार मिला। उन्नीस सौ निन्यानवे में पद्म भूषण भी मिला। और उन्नीस सौ निन्यानवे पद्म भूषण मिला। उन्नीस सौ निन्यानवे में जी सिने का लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी मिला। दो हज़ार को I I A F life time achievement award पुरस्कार मिला। दो हज़ार एक में स्टार डस्ट का लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार मिला। दो हज़ार एक में भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न भी पुरस्कार मिला। दो हज़ार एक में। दो हज़ार एक में नूर जहाँ पुरस्कार भी मिला।
और 2001 में महाराष्ट्र पुरस्कार भी मिला, महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार। पिता दीनानाथ मंगेशकर एक शास्त्रीय गायक थे। उन्होंने अपना पहला गाना मराठी फ़िल्म किती हसाल कितना हंसोगे 1942 में गाया था। और लता मंगेशकर को सबसे बड़ा ब्रेक फ़िल्म महल से मिला। उनका गाया उनका गाया आएगा आने वाला एक सुपरहिट गाना था। उनका एक गाया गाना गया था, आएगा आने वाला है। लता मंगेशकर अब तक दो बीस से अधिक भाषाओं में तीन, तीस हज़ार से अधिक गाना गा चुकी हैं। लता मंगेशकर ने 1980 के बाद से फ़िल्मों में गाना कम कर दिया और स्टेज शो पर अधिक ध्यान देने लगी। धन्यवाद दोस्तों।